जी शेख, हमारा सवाल था <clears throat> लॉकडाउन के दरमियान में हम <clears throat> किसी आदमी से बीस हजार रुपया लिए थे और उनका इंतकाल हो गया।
बोलिए।
और उनका मसला ये था कि मतलब उनकी वाइफ से तलाक हो गया था उनका, तो वो एक साथ नहीं रहते थे, लेकिन उनका बच्चा था उसके साथ रहता था, लेकिन वो दीनदार नहीं था।
जी।
और उससे उन आते थे हम लोग के पास तो बताते थे कि हमारे बच्चा मतलब हमको जरा भी सपोर्ट नहीं करता है और हमसे ही खाना पका के खाता खे, हमको ही पका के खिलाना पड़ता है, मतलब ये सब सारा मामला था। लेकिन वो <clears throat> बताते थे कि जब हमको गांव जाना होता है तो मैं अपने भाई के पास जाता हूँ और हमारे भाभी और भाई वही लोग खिलाते पिलाते हैं और उन्हीं से हफ्ता दिन मतलब रह के और आते थे। तो जब उनका इंतकाल हो गया तो मेरे पास उनका बीस हजार रुपया था, तो मैंने उनके भाई से पूछा कि मैं इस पैसा का क्या करूं, आपको दे दूं कि मस्जिद दे दूं? तो उनके भाई बोले कि नहीं, हमको नहीं चाहिए, आप मस्जिद में दे दीजिए। लेकिन उनका एक लड़का है जो उनके साथ रहता था, तो मैंने उनके लड़के को नहीं दिया, मैं मस्जिद में दे दिया। तो क्या ये कर्ज अदा हो जाएगा या उनके लड़के को हमको देना पड़ेगा?
आ, ये कर्ज अदा नहीं हुआ। जरूरी है कि आप उनके जो वारिस हैं उनको दें। वो लड़का अच्छा है, बुरा है, नाफरमान है, फरमाबरदार है, ये अलग मसला है। वो लड़का है तो है, उनके मरने के बाद वही वारिस होने वाला है, वो जैसा भी है।
जी। जी।
तो वो जो कर्ज की रकम आपके पास थी, आप उसके उनके बच्चे को लौटाइए।
जी।
मस्जिद में मस्जिद में आ, देने से वो कर्ज कैसे अदा होगा?
जी।
वो कर्ज जो है एक इंसान का है, उस इंसान को आप दोगे तब वो कर्ज की अदायगी होगी। तो आप उनके बच्चे को दीजिए।